तो दोस्तों यहाँ पर पैनल को लेकर के आ चुके हैं अपने छत पे और यहाँ पर मैं आपको पूरा इस पैनल पे जो लोड टेस्ट वगैरह, करंट टेस्ट वगैरह है वो यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली आप नीचे यहाँ पर पैनल देख सकते होंगे, यहाँ पर मैंने पैनल को सिंपली रख दिया है और अभी लगभग शाम के चार बज रहे हैं क्योंकि आजकल बारिश का टाइम है तो मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। यहाँ पर बादल भी है तो अभी के टाइम पर हम यहाँ पर टेस्ट करने वाले हैं, हल्की हल्की धूप है तो देखने वाले हैं कि कितना करंट आपको मिल रहा है, कितना ये जो पैनल है वो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहा है। आपको मैं डायरेक्टली मैं मल्टीमीटर से सारा चीज़ यहाँ पर चेक करके दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर मैं आपको एक गुड न्यूज़ और दे दूं कि अगर आप यहाँ पर इस पैनल को खरीदते वक्त मेरा एक कूपन कोड यहाँ पर यूज करते हैं जो कि है टेक्निकल सेवन, टेक्निकल सेवन आपको कैपिटल लेटर में लिख देना है। टेक्निकल सेवन कोड अगर आप यहाँ पर यूज करते हैं तो आपको सात परसेंट का जो डिस्काउंट है वो देखने को मिल जाएगा इनके total mono solar panel range पे। तो यहाँ पर अगर आपको परचेस करना है तो आप अभी के अभी जाइए, तुरंत अपना ऑर्डर प्लेस करिए, आपको सात परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और ये जो फिलहाल कूपन है वो यहाँ पर सात जुलाई तक सिर्फ और सिर्फ वैलिड रहने वाला है। तो फिलहाल ये जो ऑफर है अभी लाइव है, आप तुरंत के तुरंत जाकर के यहाँ पर पैनल अगर आपको खरीदना है तो आप यहाँ पर ऑर्डर कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैनल का फ्रंट साइड हमारे सामने रखा हुआ है। मैं पैनल को करता हूँ पीछे, मतलब पलटता हूँ और वहाँ पर मैं आपको कनेक्शन वगैरह सारी चीज़ें करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पैनल को अपोजिट साइड पे कर दिया है। यहाँ पर आप देख भी सकते होंगे सिंपली हमारे सामने पूरी डिटेल दिख रही है। यहाँ पर bluebird का लोगो दिख रहा है, bluebird का 190 वाट का पैनल है। यहाँ पर मैं डायरेक्टली अब आपको करंट जनरेशन इसकी दिखाने वाला हूँ। सिंपली हमारे सामने दो वायर्स देखने के लिए मिल जाती हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ हमारे सामने यहाँ पर बॉक्स दिया हुआ है। ये जो टर्मिनल है वो फिलहाल यहाँ पर प्लस का है। इसमें दोनों जो वायर हैं वो ब्लैक ब्लैक दिए हुए हैं, तो उसकी वजह से आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको इंडिकेशन देखने को मिलता है, एक जो टर्मिनल है वो प्लस का है, एक जो टर्मिनल है वो माइनस का है। अगर आपको फिर भी कन्फ्यूज़न होता है, कोई भी दिक्कत होती है तो आप यहाँ पर इस बॉक्स को भी ओपन कर सकते हैं। सिंपली इससे ये जो बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे तो ये जो बॉक्स है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। बॉक्स ओपन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर डायरेक्टली आपको पूरा कनेक्शन करके दिया हुआ है इन्होंने। बस सिंपली आपको करना है इसको ओपन, और ओपन करने के बाद में आपके सामने जो वायर है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और उससे आप यहाँ पर आउटपुट को डायरेक्टली ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमने इसका जो लॉक है उसको ओपन कर दिया है। सिंपली आप देख सकते हैं हमारे सामने दो वायर्स निकल कर आ जाती हैं। यहाँ पर इन जो वायर्स की लेंथ है वो भी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पर आपको इतनी लेंथ इसकी देखने के लिए मिल जाती है। डायरेक्टली इसको क्या करना है, यहाँ पर आपको एम सी फोर कनेक्टर्स दिए हुए हैं। डायरेक्टली आपको एम सी फोर कनेक्टर में वायर को ज्वाइन करके सिंपली इसमें प्लगइन ऐसे कर देना है और प्लगइन करते ही ये जो वायर है वो डायरेक्टली यहाँ पर जुड़ जाएंगे और ये यहाँ पर आप इसमें जो वायर है उसको डाल करके टाइट कर देंगे और जो वायर है वो टाइट हो जाएगी। तो सिंपली ये जो तरीका है वो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर एम सी फोर कनेक्टर का एक जो फीमेल पार्ट है और एक जो मेल पार्ट है वो डायरेक्टली इनकी तरफ से आपको देखने को मिलता है। कंपनी की तरफ से प्री जॉइंट आपको मिलता है। तो हम करने के वाले हमारे पास में मल्टीमीटर है, एक एलईडी बल्ब है, हम सारा चीज़ यहाँ पर इसमें टेस्ट करके देखने वाले हैं और आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों अभी मैं इसका करंट मैक्सिमम करंट आउटपुट आपको दिखा देता हूँ कितना ये पैनल जनरेट करता है जब इसको अच्छी खासी धूप मिलती है। तो यहाँ पर इसका जो मैक्सिमम करंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको बीस पॉइंट चार वोल्ट जो करंट है वो ये, ये आउटपुट देता है। और उसके साथ में यहाँ पर अगर मैं बात करूँ एम्पियर की तो आपको नाइन पॉइंट थ्री थ्री एम्पियर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अभी मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ आपको, चार बज रहे हैं शाम के और इस टाइम पे धूप भी जो है उतनी अच्छी नहीं है, देखने वाला है कि कितना जनरेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पैनल को सिंपली सेट कर दिया है। यहाँ पर मैंने इसको हल्का सा पीछे से उठाया भी है। और यहाँ पर सबसे सबसे पहले हम बात करें फ्रंट की साइड की, यहाँ पर आपको सन ब्लेज का जो लोगो है वो देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर आपको ब्लू बर्ड की जो ब्रांडिंग वो देखने के लिए मिलती है, आपको यहाँ पर इसका मॉडल नंबर देखने के लिए मिलता है। और ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर आपको 2021 दिख रहा है, यानी करंटली इसी टाइम पे ये जो पैनल है वो यहाँ पर बनाया गया है। अब सिंपली दोस्तों हमारे सामने है यहाँ पर मल्टीमीटर और इसके साथ में हमारे सामने यहाँ पर एक एलईडी लाइट है जो ट्वेल्व वोल्ट का डीसी एलईडी बल्ब है। यहाँ पर सिंपली मैं इसको इससे डायरेक्टली कनेक्ट करूँगा, कनेक्ट करके आपको पूरी चीज़ें यहाँ पर दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने जो टर्मिनल है वो यहाँ पे है। ये वाला जो टर्मिनल है वो फिलहाल प्लस का है, ये जो टर्मिनल है वो माइनस का है। और अभी मैं आपको पूरी चीज़ यहाँ पर टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। सिंपली हमारे सामने मल्टीमीटर, सबसे पहले मैं आपको वोल्ट चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मल्टीमीटर को कर दिया है सिंपली यहाँ पर वोल्टेज पे सेट। सिंपली हमने माइनस को प्लग किया और यहाँ पर इस टर्मिनल में मैं डायरेक्टली यहाँ पर प्लस को प्लग करने वाला हूँ। प्लस में आपको यहाँ पर आप देख सकते होंगे प्लग करते ही सिंपली इस वोल्ट, इस पैनल का जो आउटपुट है वो है फिलहाल यहाँ पर चौबीस वोल्ट। और अभी शाम के चार बज रहे हैं, धूप भी उतनी अच्छी नहीं है, बारिश का टाइम है, लेकिन फिर भी यहाँ पर इससे जो जनरेशन है वो मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको 22.2 वोल्ट अभी देखने को मिल रहे हैं शाम के चार बजे, यानी इस पैनल से आपको जो यहाँ पर जनरेशन है करंट का वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मैक्सिमम इफिशियंसी आपको इस पैनल से देखने को मिल जाएगी। तो सिंपली आप यहाँ पर देख भी सकते होंगे हमारे सामने जो वोल्ट का जनरेशन है वो आपको दिख रहा है। अब मैं यहाँ पर आपको एम्पियर दिखाने वाला हूँ कि कितना एम्पियर हमें इस पैनल से यहाँ पर देखने को मिलता है। तो सिंपली मैं इसको इसको सबसे पहले कर देता हूँ एम्पियर पे सेट। तो दोस्तों अभी मैं इसको कर दिया हूँ एम्पियर पे सेट, यहाँ पर आप देख भी सकते होंगे। सिंपली मैं आपको एम्पियर इसका दिखाता दिखा देता हूँ कितना एम्पियर आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं इसको डायरेक्टली प्लस का प्लस में प्लग कर दिया हूँ, माइनस का माइनस में डायरेक्टली यहाँ पर प्लग करता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लस इसमें प्लग करते ही मेरे मुझे कुछ यहाँ पर ढाई एम्पियर भी मिल रहे हैं। अभी शाम का मतलब धूप भी उतनी अच्छी नहीं है, आप अभी आप देख भी सकते होंगे आसमान में उतनी अच्छी धूप नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो करंट का जनरेशन है वो मुझे काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको दो ढाई एम्पियर अभी फ़िलहाल यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो इससे मुझे जो आउटपुट है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिला। यहाँ पर अगर आप इसे यूज करते हैं, पैनल को लगवाते हैं, तो यहाँ पर इससे हाई इफिशियंसी आपको देखने को मिल जाएगी काफ़ी और भी जो पैनल हैं उनके मुकाबले। और ये जो मैन्युफैक्चरिंग वो वाकई मुझे काफ़ी अच्छी लगी। पैनल की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है और यहाँ पर काफ़ी मजबूत डिजाइनिंग के साथ में जो पैनल है वो आपको देखने को मिलता है। सिंपली हम यहाँ पर इस एलईडी लाइट की टेस्टिंग कर देते हैं। अब हालांकि ये जो बल्ब है वो फ़िलहाल 12 वोल्ट का है, डायरेक्टली इस पैनल से हम इसे नहीं चला सकते, लेकिन दिखाने के लिए मैं आपको डायरेक्टली थोड़ा सा इसे कर चला करके दिखा दूंगा। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप डायरेक्टली इसे प्लग इन ना करें, अदरवाइज़ ये जो एलईडी बल्ब है वो ख़राब हो जाएगा। तो मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पर प्लग इन करता हूँ। प्लग इन करते ही यहाँ पर आप देख सकते होंगे जो बल्ब है वो फिलहाल ग्लो कर रहा है। आप देख भी सकते होंगे बल्ब जो है फ़िलहाल यहाँ पर ग्लो कर रहा है और काफ़ी तेज़ी से ग्लो कर रहा है। यहाँ पर 24 वोल्ट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, ढाई एम्पियर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने पूरी टेस्टिंग आपको करा दी। अब ये जो पैनल है वो मतलब मुझे काफ़ी पर्सनली अच्छा लगा है और यहाँ पर जो करंट का जनरेशन वो भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा पूरा लोड टेस्टिंग, पूरा करंट वगैरह इस पैनल का मैंने अभी आपको दिखा दिया। अब यहाँ पर आप सोचेंगे कि यार ये जो पैनल है वो इतनी इफिशियंसी हमें कैसे दे रहा है। इनफैक्ट बहुत ही कम नॉमिनल धूप में ये जो पैनल है वो इतनी करंट को कैसे निकाल रहा है। तो यहाँ पर इसका रीज़न यही है। तो यहाँ पर ये जो पैनल है वो मोनोपर्क टेक्नोलॉजी पे आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आप देख भी सकते होंगे सिंपली जो सेल्स हैं वो मतलब इनके जो ज्वाइंटिंग वो काफ़ी अच्छी है और इसके साथ में सेल्स में यहाँ पर आपको हाफ ये जो चारों कोनों पे कट देखने को मिल रहा है, यहाँ पर कट है, यहाँ पर कट है, यहाँ पर कट है, यहाँ पर कट है, इससे इसकी जो एफिशिएंसी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और उसके साथ में यहाँ पर इसमें जो वायरें दी गई हैं अंदर से जो ज्वाइंटिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा मोटी है, जिसकी वजह से आपको इस पैनल के साथ में मैक्सिमम इफिशियंसी देखने के लिए मिलती है। तो अगर आप इस पैनल को अपने घर पर लगवाना चाहते हैं तो बेसिकली आप इसे लगवा सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा हंड्रेड परसेंट आप इस पैनल को लगवा सकते हैं। और अगर आपके पास में डेढ़ सौ एम्पियर वगैरह की बैटरी आपका इन्वर्टर है तो इसी तरीके का अगर आप दो पैनल लगवा लेते हैं तो एक दिन में आपकी जो बैटरी पूरा इन्वर्टर है वो यहाँ पर फुल हो जाएगा।